हे गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और इस वीडियो में गाईज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आप सभी लोग पेटीम के एपलिकेशन में अपना बैंक एकाउंट का बैलेंस चेक करते हैं आपको इस तरीके से प्राब्लम आती है हैं या पर लिखा रहता है something went wrong, please try again after some time तो इस तरीके से अगर आपको जो है प्राब्लम आ रही है जिब आप अपना बैंक एकाउंट चेक मतलब कि बैलेंस चेक करें तब तो इस problem को आप कैसे solve करेंगे वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ तो guys चलिए video start करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको जो है इस problem को solve करने से पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो problem होती है वो आपके phone में क्यों आता है तो basically जब आप अपना bank balance check करते हैं और उस time guys आपके phone में internet connection नहीं रहता है ठीक से तब आपको जो है इस तरीके से problem आती है तो जब आप अपना bank account में balance check करते हैं तो आपको जो है उस time अपने phone में internet connection को देख लेना है कि आपके phone में internet connection जो है वो ठीक से चर रहा है कि नहीं चर रहा है और उसके बाद दोस्तों आपको जो है क्या करना है यहाँ पर आपको यह जो application है उसको आपको long press करना है long press करने के बाद जो है application information पर जाना है और उसके बाद दोस्तो यहाँ पे आपको एक option आता है restricted data usage करके तो यह जो option आ रहे हैं वहाँ पे आपको click करना है यहाँ पे click करने के बाद दोस्तो आपको wifi और mobile data का option आता है तो दोनों को आपको इस तरीके से enable कर लेने हैं तो दोस्तो इसी तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हूँ तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए